हेलो गाइज, वेल्कम टू बॉर्टनी मंतरा, आज हम बात करने वाले हैं लीफ सेप के बारे में, जिसमें हम जानेंगे कि लीफ सेप के एकॉर्डिंग कितने टाइप की होती हैं, तो इस्टार्ट करते हैं आज का सेशन, लीफ सेप, फर्स्ट हम बात करते हैं, एरिकुलर, लीफ होती हैं वो लॉंग, निडल लाइक होती हैं, एक्जामपिल है अनियन और फाइनस रॉक्सबर्ग ही, इस ट्रक्चर आप देख पा रहे होंगे, इस टाइप की लीफ जो है वो अरिकुलर कहलाती हैं, सेकंड बात करते हैं, लीनियर, लीनियर टाइप की जो सेफ होती है लीफ की वो क्या होती है, यह है लॉंग, फ्लैट, नेरो टाइप की लीफ होती हैं, एक्जामपिल है ग्रासिस, ग्रासिस में इस टाइप की जो लीफ है वो प्रेजेंट होती हैं, एक्जामपिल है इसका नेरियम, इंडिगम, इस टाइप की जो लीफ हैं वो लैंस सेफ होती हैं और Pan-Dual side, Browd और Apex side पर यह है इनकी Tapering होती है Next हम देखते हैं 4th Tap की Subulate तो it is an All shape life example Is Bridges तो इस Tap की लीव वो इस Tap की होती है कि mid-rib है उससे Left стоит, right side पर एपेक्स जो है वो प्रेजेंट होता है और विडियूल साइट पर ये ब्राउड और आल सेप्ट की लीफ जो होती है नेश्ट हम बात करने से पहले हम बता दें अगर आपने हमारी प्रीबियस वीडियू नहीं देखी है जिसमें हमने बात की है इस्टेक्शर आफ लीफ के बारे में इस्टिपूल और लीफ के बारे में लीफ से डिलेटिट टर्म्स के बारे में और साथ ही साथ सिंपिल लीफ और कंपाउंट लीफ के बारे में तो उन सब की बीडियो का लिंक हमने डिस्किप्सिर में दे रखाया आप बहां से वो प्रिबियूस पीडियो देख सकते हैं नेक्ष्ट हम बात करते हैं फिप्त टाइब के लीप सेप के बारे में बात करते हैं ओबलेंसलेट टाइब की ब्रावड इन दा मिडिल एंड टैपरिंग तू बाड बोथ दा एंड एक्जाम्पिल है गनेफीलियम इस टैप की लीफ जो है वो मिडिल साइट पर ब्रावड होती है और एपक्स रीजन और पिट्यूल वाले रीजन पर जो है वो थिन होती है इसटम बात करते है इलिप्टिकल की сिंस टैप के इलिप्ट सेफ बिडि बोथ दा em round example है सीडियम कैरिऍसा एक्सेक्ट्रा जो इस टैपस की लीफ जो होती है वो इलिप्ट रेव खोती है लेंन्स सेफ के तरह होती है बट जो लेंश के जो लास्ट का रीजन होता है वहाँ पर टैप रिंग प्रिजेंट होती है और पॉइंटेड होते हैं बड़ यहाँ पर पॉइंटेड ना होकर यह है इलिप्सेप प्रिजेंट होती है नेक्ट हम बात करिंगे 7, 7 टाइप है ओबलेट एक्सेप इस ब्राउट और दा बेस एंट नैरोइंग टूवर्ड एपक्स एक्जामपिल हिबिसककर स्रुजा साइनेंसे इसका एक्जामपिल है इस टैप्स की लिव ए खशेप होती है इस टैप्स की लिव एक्सेप होती है नेक्श अम बात करते हैं 8, ओबलेट इत इज इनवर्शनली ओबलेट जह है इनवर्शनली ओबलेट ओबलेट की जो है वो थोड़ा उल्टा होती है हमने देखा ओबलेट लीव जो है वो पिट्यूल रीजन से एग लाइक स्टेक्चर का फॉर्मेशन करती है बड़ जो oblate leaf होती है वो थोड़ा उल्टा होती है oblate से oblate leaf जो है वो apex region से egg-like structure का formation करती है oblate leaf से inversional होती है steps की leaf को oblate कहते है upper end, brown, narrow toward the base example है artocarpus ninth type है oblong step की leaf long, wide, big, parallel, running, margin example बनाना इस structure आप देख रहे होंगे next हम बात करें cordate की cordate type की leaf heart shape example, paper, battle step की leaf heart shape होती है next हम बात करें ob cordate यह inversionally cordate होती है cordate leaf की उल्टी होती है just step की leaf को ob cordate कहते है next हम बात करें rounded blade is circular example lotus जब blade जो है वो circular structure में present होता है तो step की leaf को हम round chip leaf कहते हैं और example है lotus next हम बात करें तो next है rheniform rheniform leaf जो है वो kidney shape होती है example है centella estica तो step की जो leaf है वो kidney shape होती है जिसे हम rheniform कहते हैं next हम बात करते हैं 14 spatulate spatula shape that is round and round at the top and narrowing toward the base example है dorcera तो step की leaves जो है वो spatula shape होती है that is जो की apex region पर round और broad होती है और pitule region पर narrow होती है इसका example है dorcera और next हम बात करते हैं oblique oblique shape जो है वो क्या होती है when two hips of the lamina are unequal example as a director and media etc तो लीफ जो है वो midrip का दोनों side के जो blade का region होता है उसे hips कहती है जर्नली हम lamina के जो region होता है उसे hips कहती है और यह जब unequal region में present होते है unequal structure होते है तब इस type की leaves को हम oblique leaf कहती है next हम बात करें sagitate तो sagitate type के leaf बेहन leaf blade is like an arrow जब leaf blade जो है वो arrow like structure में present होता है sagitate बेहन दर leaf blade is like an arrow example है sagittaria sagittifolia जब leaf blade जो है वो arrow like structure में present होता है arrow like shape में present होता है तो इस type की leaf को हम sagitate leaf कहते हैं structure आप देख पारे होंगे इस type की leaf को हम sagitate leaf कहते हैं next हम बात करें hasitate hasitate type की leaf होती है when two basal lobe of a sagitate leaf become pointed and directed upward जब hasitate leaf जो होती है hasitate leaf में जो reason होता है यह reason basal lobe का जो की pointed होता है तब इस type की leaf को hasitate कहते हैं next हम बात करें Qnate Qnate type की leaf क्या होती है इस type के लिए beadage सेफ होती है with lower narrowing end इसका example है pistia तो इस type की leaf जो आप देख पारे होंगे वो Qnate leaf कहलाती है lariate बेंदा leaf blade is like a lari that is contains a big terminal lobes and many small lateral lobes example है reference satibus structure आप देख पारे होंगे lariate का तो steps की जो leaf होती है उनका एक terminal जो lobe होता है वो बड़ा होता है काफी और जो small lobes होती है lateral lobes वो काफी small small present होते है आप देख पारे होंगे इन इस structures को next हम बात करें falicate तो falicate tap की लीव जो होती है वो sickle shaped होती है example है eucalyptus globalus तो इस structure आप देख पारे होंगे इस taps की लीव जो sickle shapes होती है उन्हें हम flacoate कहते हैं next हम बात करें p-date तो like the glow of a word यह है किसी चिडिया के पंजी के समान structure का formation करती है steps के लीव को हम pay delete कहती है और example है bt's pay data structure आप देख पारे होंगे next हम बात करें low rate तो बहन्दा shape is like a narrow strip of leather example belly cn area इसका एक्जामपल जो है वो है belly cn area और steps की leaves को low rate कहते हैं जब leaves जो है वो narrow strip of leathering like दिखाई देती है next हम देखते हैं last 23 जो type का shape है वो है ariculate when the leaf blade is earth shape example magnolia ferricary तो step की जो leaf होती है वो earth shape होती है इसका एक्जामपल magnolia ferricary है और steps की leaf को हम ariculate कहते हैं तो finally हमने देखा कि leaf की जो shape है वो कितने पिरकार की होती है और leaf जो shape के according कितने category में categorize होती है तो basically हमने आज बात की 23 type की shape की leaf के 23 type की shape है वो leaf में present होती है thanks for watching कर दो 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 क